हेलो गाइस, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज की न्यूज़पेपर में आई है वो सारी सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए देर नहीं करेंगे, स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो को। चलिए तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप सभी लोगों को बता दें कि जो भी छात्र आरआरबी, एनटीपीसी और एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उन सभी लोगों के लिए ऑली बोर्ड सेलिब्रेटिंग ईस्टर पर चौदह से सत्रह अप्रैल तक आप सभी लोगों के लिए बंपर ऑफर लेकर आया है। आप सभी लोगों को अगर आप एसएससी और आरआरबी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप सभी लोगों को पचास प्रतिशत का छूट मिल जाएगा। छूट लेने के लिए आप सभी लोगों को कोड यूज करना है celeb, C E L E B, आपको ये कोड यूज कर लेना है। साथ ही साथ अगर आप सभी लोगों को चार से ज्यादा आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन चाहिए आरआरबी एनटीपीसी के लिए तो आप लोग इसकी पीडीएफ फ्री डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। और अगर आप लोग एनटीपीसी सीबीटी टू की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी लोगों के लिए जो है बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट है, उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा, जिसमें आप अपनी email ID, mobile number, password डालकर स्टार्ट मॉक टेस्ट पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप स्टार्ट मॉक टेस्ट पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको नीचे आ जाना और यहां पर अटेम्प्ट नाउ पर क्लिक करके आप अपना टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सबसे पहली अपडेट यहां पर UP स्कॉलर्शिप को लेकर के आई है कि बजट की कमी से लाखों की छात्रवृत्ति फंसी। मौजूदा शैक्षिक सत्र में सामान्य और पिछड़ा वर्ग के पोस्ट मैट्रिक कक्षाओं व मेडिकल इंजीनियरिंग, प्रबंधन, नर्सिंग आदि व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में पढ़ने वाले लाखों गरीब छात्र छात्राओं की पढ़ाई पर संकट मंडराने लगा है। करीब तेरह सौ करोड़ के बजट की कमी के चलते अब इन छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति व फीस भरपाई की सुविधा फिलहाल नहीं मिल पाएगी। साढ़े चार सौ करोड़ रुपए कम पड़ गए हैं। वर्तमान शैक्षिक सत्र में पांच लाख अड़तीस हजार सामान्य वर्ग के पोस्ट मैट्रिक छात्र छात्राओं को कुल पांच सौ पचहत्तर करोड़ की राशि से छात्रवृत्ति और फीस भरपाई दी गई। इसमें चार सौ करोड़ रुपए राज्य सरकार व एक सौ पचहत्तर करोड़ विभाग की पारिवारिक लाभ योजना से बचे तो उसे भी फीस भरपाई की राशि दी गई। तीन दशमलव नौ दो लाख आवेदकों को छात्रवृत्ति के लिए साढ़े चार सौ करोड़ की और जरूरत है। सभी लोगों को हम बता दें, जो भी व्यूअर्स हैं, आप सभी लोगों के लिए आज ग्यारह बजे जो है हैशटैग UP स्कॉलर्शिप पर ट्विटर कैंपेन किया गया है। स्क्रीन पर आप देख लीजिए, आपको यही हैशटैग रखना है U P S C H O L A R S H I P, आपको पूरा ये याद रखना है। और ग्यारह बजे जितना भी काम धंधा है सब छोड़ दीजिएगा, आज जो एक बड़ा ट्विटर कैंपेन होने वाला है तो सभी लोग ग्यारह बजे आइए और कम से कम एक लोग सौ सौ ट्वीट करिए, ठीक है। मैं अभी थोड़ी देर बाद में वीडियो लेकर आऊंगा, वहां पर मैं आपको बताऊंगा कैसे ट्वीट करना है प्रॉपर तरीके से, सब कुछ बताऊंगा। और जैसे ही मैं वो वीडियो लेकर आऊंगा आप सभी लोगों को ट्वीट करना स्टार्ट कर देना। तो सभी लोग एकजुट हो जाइए आज और अपने ट्वीट, ट्विटर कैंपेन जो है उसको सफल बनाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आज शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं इसमें जुड़ सकें। और ये अपन अपने लिए करिए, आप दूसरों के लिए नहीं करेंगे। ये ट्विटर कैंपेन में आप भाग लीजिए, अपने लिए करिए और एक घंटे का समय लगेगा, कम से कम सौ से डेढ़ सौ ट्वीट और रिट्वीट जरूर कर दीजिए, ठीक है। ये रही आज की अपडेट। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ।
अगली जो अपडेट आई है वो आई है चयन बोर्ड को मिले बहत्तर सौ पदों के अध्याचन। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाचार्य से लेकर प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक और प्रवक्ताओं की कमी है। वर्ष 2021 में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रवक्ता संवर्ग और प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक पीजीटी भर्ती में पंद्रह से ज़्यादा शिक्षकों की भर्ती की। इसके अलावा प्रधानाचार्य से लेकर टीजीटी और पीजीटी के लिए कुल बहत्तर सौ से ज़्यादा पदों के लिए चयन बोर्ड को नया अध्याचन प्रदेश के जिला विद्यालय निरीक्षकों को मिला है। tgt pgt 2021 के साथ प्रधानाचार्य भर्ती 2013 सहित कई पुरानी भर्तियों को संपन्न कराने के दौरान चयन बोर्ड ने प्रदेश के सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों ने निरीक्षकों से नया अध्याचन मांगे थे। जिला विद्यालय निरीक्षकों ने अध्याचन चयन बोर्ड को भेज दिए हैं। यह सभी अध्याचन ऑनलाइन मिले हैं। नए अध्याचन में विज्ञापन वर्ष 2019-20 के तहत प्रधानाचार्य के 1400 से ज़्यादा पद हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं जो भी छात्र यहाँ पर एडेड जूनियर में टीजीटी और पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए बड़ी अपडेट है। बहत्तर सौ पदों पर अध्याचन मिल चुका है। हालाँकि इस समय माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में जो है स्टाफ की कमी है, इस वजह से थोड़ा सा इसके विज्ञापन में देरी हो सकती है। और अभी जो है छात्र मांग कर रहे हैं कि अभी अध्याचन और मंगाए जाएँ, क्योंकि अभी और भी पद जो है खाली हैं, तकरीबन सत्ताईस हज़ार पदों पर जो है अध्याचन मांगने का काम यहाँ पर चल रहा है। तो ये एक बड़ी अपडेट है। वहीं पर आते हैं अगली अपडेट जो है यहाँ पर लिखा है कि रोडवेज में पाँच खाली पदों पर भर्ती जल्द। भाजपा की दोबारा सरकार बनने पर एक बार फिर विभिन्न विभागों में खाली पदों पर भर्ती का सिलसिला शुरू होने जा रहा है। इसी क्रम में परिवहन निगम में बसों की मरम्मत करने संबंधी खाली पदों पर भर्ती होगी। इसके लिए शासन ने परिवहन निगम प्रशासन से खाली पदों का ब्यौरा मांगा है, जिसमें स्टेशन इंचार्ज समेत चार विभिन्न पाँच खाली पदों पर नियमित भर्ती का ब्यौरा शासन भेजा गया है। परिवहन निगम प्रशासन की ओर से शासन भेजे गए खाली पदों के प्रस्ताव पर कैबिनेट बैठक में निर्णय लिया जाएगा। निगम के अधिकारियों ने बताया कि भर्ती का लक्ष्य कम से कम 200 दिन होंगे। भर्ती के संबंध में सभी शर्तों को तैयार कर लिया गया है। इस दिशा में जल्द ही अन्य ज़रूरी प्रयास भी किए जाएँगे। जानकारी के अनुसार शासन मंजूरी मिलते ही विज्ञापन जारी करने की कवायद शुरू होगी। खास बात यह होगी कि यह पूरी भर्ती सीधी भर्ती के रूप में की जाएगी। आप यहाँ देख सकते हैं और चार पदों पर नियमित भर्ती होगी। बस स्टेशन इंचार्ज पर सहायक भंडारपाल, बसों के मैकेनिक, इलेक्ट्रीशियन। यहीं पर आप देख लीजिए अतुल जैन जी ने क्या कहा, जो परिवहन निगम के प्रबंध, प्रधान प्रबंधक हैं। इन्होंने कहा कि शासन ने फिर से खाली पद और मृतक आश्रितों का ब्यौरा मांगा है, जो कि शासन को प्रस्ताव बनाकर भेज दिया जाएगा। भर्ती प्रक्रिया को लक्ष्य बनाकर खाली पदों को भरा जाएगा। और हम आपको बता दें, ये जो पाँच पद होंगे, ये नियमित होंगे और जो है सीधी भर्ती के द्वारा किए जाएँगे। चलिए वहीं पर हम बात करते हैं अगली अपडेट जो कि प्रयागराज से निकल, प्रतापगढ़ से निकल कर आई है। चालीस हज़ार विद्यार्थियों को है स्मार्टफ़ोन टैबलेट का इंतज़ार। स्मार्टफ़ोन और टैबलेट के लिए आवेदन करने वाले उनतालीस हज़ार सात सौ छप्पन छात्र छात्राओं की उम्मीदें धूमिल होते जा रही हैं। विधानसभा चुनाव के पहले आवेदन करने वाले छात्र छात्राओं को महज तिरपन सौ को अभी तक टैबलेट मिल सका है। स्मार्टफ़ोन की ज़िले में आपूर्ति ही नहीं हुई है। आवेदन करने वाले छात्र छात्राएँ प्रतिदिन स्मार्टफ़ोन और टैबलेट वितरण के बारे में जानकारी ले रहे हैं। ज़िले में तकनीकी शिक्षा ग्रहण करने वाले छात्र छात्राओं को टैबलेट स्नातक और परास्नातक करने वाले परीक्षार्थियों को स्मार्टफ़ोन देने के लिए विधानसभा चुनाव से पहले ऑनलाइन आवेदन मांगे गए थे। ज़िले के डिग्री कॉलेजों और तकनीकी शिक्षण संस्थानों ने पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन करने के लिए परीक्षार्थियों को खुला मौका दिया है।
जिले के तेरह हजार पाँच सौ छप्पन छात्र छात्राओं ने टैबलेट के लिए आवेदन किया है, जबकि इकतीस हजार पाँच सौ परीक्षार्थियों ने स्मार्टफोन के लिए आवेदन किया है। आप सभी लोगों को हम बता दें कि अभी चालीस हजार छात्र जो है प्रतापगढ़ में है। ऐसे अभी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट है जहां पर छात्रों को अभी भी टैबलेट और स्मार्टफोन नहीं मिला है। लेकिन आप लोगों को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, सरकार इस पर काम कर रही है और आए दिन किसी ना किसी डिस्ट्रिक्ट में जो है इसको बांटा जा रहा है। हाँ, थोड़ा देर हो सकता है, आपको एक महीने, डेढ़ महीने, दो महीने बाद मिल सकता है, बट मिलेगा आप सभी लोगों को इसी दो हज़ार बाईस में, परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलिए वहीं पर आ जाते हैं अगली एक बड़ी अपडेट की तरफ में। pcs परीक्षा को लेकर के हजारों अभ्यर्थी नहीं कर सके आवेदन। pcs आवेदन के अंतिम दिनों में सर्वर डाउन होने के कारण आई समस्या, तिथि बढ़ाने की की गई मांग। सम्मिलित राज्य प्रवर सेवा pcs परीक्षा 2022 के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 16 अप्रैल थी। प्रतियोगी छात्रों का दावा है कि आवेदन के अंतिम दिनों में सर्वर डाउन होने के कारण हजारों की संख्या में अभ्यर्थी आवेदन से वंचित रह गए। बड़ी संख्या में प्रतियोगी छात्रों ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को ईमेल भेजकर आवेदन की तिथि बढ़ाई जाने की मांग की है। वहीं शनिवार को एनएसयूआई और आइसा के बैनर तले प्रतियोगी छात्रों आयोग में सचिव को संबोधित ज्ञापन भी सौंपा। pcs के 250 पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 16 मार्च से शुरू हुई थी। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 12 अप्रैल और आवेदन की अंतिम तिथि 16 अप्रैल निर्धारित की गई थी। प्रतियोगी छात्रों का दावा है कि अंतिम तिथि से दो-तीन दिन पहले आयोग का सर्वर डाउन हो गया और हजारों अभ्यर्थी आवेदन की प्रक्रिया पूरी नहीं कर सके। हालांकि आयोग के सूत्रों का कहना है कि अंतिम तिथि तक पांच लाख से अधिक आवेदन आए हैं। वहीं अभ्यर्थियों का कहना है कि पिछली बार आवेदनों की संख्या सात लाख तक पहुंची थी। सर्वर डाउन होने के कारण हजारों अभ्यर्थी आवेदन से वंचित रह गए। अगर आयोग आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाता तो आवेदनों की संख्या बढ़ेगी। प्रतियोगी छात्रों का कहना है कि इस परीक्षा के बाद कई अभ्यर्थियों की अधिकतम आयु सीमा पूरी हो रही है। सर्वर डाउन होने के कारण ऐसे अभ्यर्थी भी आवेदन की प्रक्रिया पूरी नहीं कर सके और इसके बाद ओवरेज होने के कारण अगली परीक्षा में आवेदन नहीं कर सकेंगे। अगर आयोग ने उन्हें मौका नहीं दिया तो उनका भविष्य चौपट हो जाएगा। एनएसयूआई और आइसा के प्रतिनिधिमंडल ने आयोग में ज्ञापन देकर मांग की है कि आवेदन के लिए पोर्टल पुनः खोला जाए और अंतिम तिथि बढ़ाई जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्वर डाउन होने की वजह से हजारों छात्र ऐसे हैं जो आवेदन नहीं कर पाए हैं और उन लोगों का जो भविष्य है वो चौपट होने की कगार पर है। ऐसे में मांग की गई है कि आप इसको एक बार फिर से सर्वर को खोला जाए, साइट को खोला जाए, जिससे हम लोग भी अपना जो आवेदन है वो कर सके। तो ये इतनी आज जो है बड़ी अपडेट आई है। साथ ही साथ UP स्कॉलर्शिप वाले छात्र आज 11 बजे एकजुट हो जाएं और अपना जो हैशटैग है हैशटैग UP स्कॉलर्शिप, इसको ट्रेंड करवाने की कोशिश करें। ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों को जोड़ें। जो भी आपके कॉलेज के छात्र हैं उन सभी लोगों को आज कह दें कि 11 बजे से अपना काम धंधा आज बंद कर दें और सिर्फ आज अपने ट्विटर पर जो है एक्टिविटी करें। आप सभी लोग दिन में बहुत सारी मोबाइल चलाते होंगे, आज एक से डेढ़ घंटा अपने हक के लिए मोबाइल जरूर चलाएं और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें। कम से कम एक छात्र 100 ट्वीट कम से कम जरूर करेगा, बाकी जिनकी क्षमता ज़्यादा है वो ज़्यादा ज़्यादा ट्वीट करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।